हेलो दोस्तों, मैं पुष्पेंद्र यादव स्वागत करता हूं आपका अपने YouTube channel study with philosopher Baba में। मैं अपने उन सभी साथियों का धन्यवाद कहना चाहता हूं जिन साथियों ने आज अपने इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब किया है, लाइक किया है, शेयर किया है। उन सभी साथियों को मैं ये कहना चाहता हूं कि आपने आज अपने इस यूट्यूब चैनल को कल का वीडियो देखकर सब्सक्राइब किया होगा। इससे पहले मैंने छः वीडियो अपलोड किए हैं पॉलिटी के, जिसमें मैंने शुरुआत से पूरी बेसिक से पॉलिटी के बारे में बताया हुआ है, भारतीय राज्य व्यवस्था के बारे में बताया हुआ है, भारतीय संविधान, ऐतिहासिक पृष्ठभूमि, भारतीय संविधान का निर्माण, संविधान सभा, प्रारूप समिति, मंत्रिमंडल, संविधान के स्रोत, और उसके बाद आर्टिकल हमने शुरुआत कर ली थी, जिसमें से आर्टिकल वन टू फोर हो चुका है हमारा, है ना, भाग दो हो चुका है हमारा नागरिकता। और आज हमारा जो टाइम है, आज के दिन जो हमारा सेशन शुरुआत होगा वो हमारा शुरुआत होगा भाग तीन। भाग तीन है हमारा मूल अधिकार। हम मूल अधिकार सेशन की जो शुरुआत करेंगे, इस मूल अधिकार में हम हम एक साथ इसको एक वीडियो में समाप्त नहीं करेंगे इस चैप्टर को, क्योंकि ये चैप्टर बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है। इसको हम एक एक सेगमेंट में देखेंगे, है ना। जैसे आज हम समानता के अधिकार को ही लेंगे इस टॉपिक में, उस उसका हम एक एक चीज़ का अपवाद समझेंगे, एक एक चीज़ की डायमेंशन समझेंगे, डीप एनालिसिस करके समझते हुए हम उसको क्लियरिफाई करते हुए चलेंगे कि मूल अधिकार क्यों आए, कैसे आए, इनका क्या इतिहास है, क्या बातें थी, संविधान सभा में इस पे क्या चर्चा हुई और इसका क्या बैकग्राउंड रहा है, हम उसके बारे में डीपली एनालिसिस करते हुए चलेंगे मूल अधिकार के बारे में। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरुआत करते हैं आज के इस वीडियो की। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि आज थोड़ा सा मेरी आवाज़ आपको डाउन लग रही होगी क्योंकि मुझे आज फीवर है, तो इस वजह से आज थोड़ा सा वीडियो लेंदी नहीं बनेगा, थोड़ा सा कमी रहेगा, लेकिन कंटेंट आपको पूरा मिलेगा। तो आज हम केवल समानता के अधिकार को ही रखेंगे और एक एक सेगमेंट को लेके चलेंगे तो आपको भी समझने में आसानी रहेगी। तो चलिए करते हैं वीडियो की शुरुआत। सबसे पहले हम आज के सेशन की शुरुआत एक कहानी से करते हैं। देखिए, आपने पुराने ज़माने की कोई भी मूवी देखी होगी तो उस मूवी में एक हमेशा एक थीम होती थी कि कोई भी ठेकेदार जब ठेके पे कोई काम करवाता था, जैसे पुराने ज़माने की मूवी में ज़मींदार होते थे, है ना, ठाकुर बनता था, कोई भी ठाकुर परिवार का आदमी होता था और वो ज़मींदारी लेता था, तो वो अब ठेके पे कोई भी काम करवाता था, मज़दूरों को बहुत कठिन परिस्थितियों में उससे काम करवाता था। जब उसको पैसे देने की बारी आती थी तो उसको पैसा नहीं देते थे, है ना, और उसको दबा दिया जाता था, उसकी ज़मीनें हड़प ली जाती थी और बदले में उससे जी तोड़ मेहनत करवा ली जाती थी। तो इस तरीके से आपको उस मूवी में दिखाया जाता था। और फिर बाद में मूवी में कहानी आगे बढ़ती थी, बढ़ाते हुए दिखाते थे कि मानवाधिकार के लोग आते थे और कोर्ट केस करते थे तो बाद में सुप्रीम कोर्ट कहता था कि ये इनके अधिकारों का उल्लंघन हो रहा है तो इनको सैलरी दी जाए, इनके साथ ऐसा भेदभाव नहीं होना चाहिए। तो ये जो बात यहाँ पर दिखाने की कोशिश की जाती थी, दिखाना ये चाहते थे कि ये हमारे जो मूल अधिकार हैं, उन मूल अधिकारों का वायलेशन यहाँ पर दिखाया गया। दूसरी कहानी आप और भी देखते हो अलग अलग मूवी में कि कोई आदमी तेईस साल की उम्र में उस पर कोई झूठा आरोप लगा दिया गया और उसको रिहा किया जाता था कोर्ट केस कोर्ट केस में उसको जेल में बंद कर दिया जाता था और वो आदमी गया पर्टिकुलर एज में तेईस साल की उम्र में, ठीक है। और उसका जो है आ, क्या हुआ, उस उसके ऊपर जो आरोप सिद्ध हुआ कि वो आरोपी नहीं था, उसको फर्जी जेल में डाला गया। मान के चलो उसकी उम्र हो गई सतहत्तर साल की उम्र में उसको रिहा किया गया, तो उसने कितने साल जेल में काटे? उसने चौवन साल जेल में काटे। तो अब इनके चौवन साल एज की भरपाई कौन करेगा? चौवन साल जीवन जो उसका बर्बाद हुआ उसकी भरपाई कौन करेगा? तो ये सारी चीज़ें ना होने पाए, तो इसी के लिए हमारे यहाँ पर जो हमारे अधिकारों की गारंटी थे, इस ऐसा कोई अधिकार पत्र आए, उस अधिकार पत्र को नाम दिया गया हमारे संविधान में मूल अधिकार। और ये मूल अधिकार हमारे संविधान में रखा गया भाग तीन में बारह से पैंतीस। पेपर में पूछेगा मूल अधिकार किस भाग से संबंधित है, भाग तीन किस आर्टिकल से संबंधित है, अनुच्छेद बारह से पैंतीस। ठीक है, कहाँ से लिया गया है? मौलिक अधिकार को संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान से लिया गया है, यूएसए के संविधान से लिया गया है। मूल संविधान में सात मौलिक अधिकार थे, लेकिन चवालीसवां संविधान संशोधन के द्वारा संपत्ति के अधिकार को अनुच्छेद अनुच्छेद इकतीस और उन्नीस सिक्स को मौलिक अधिकार को सूची से हटाकर इसे अनुच्छेद 300 का में रखा गया है। ठीक है, अनुच्छेद 300 का में इसको रख दिया गया है। मौलिक अधिकार में संशोधन किया जा सकता है और राष्ट्रीय आपात के दौरान अनुच्छेद तीन सौ बावन और व्यक्तिगत स्वतंत्रता को छोड़कर सभी मौलिक अधिकारों को स्थगित किया जा सकता है। अनुच्छेद 12 की बात किया जाए तो उसमें मूल अधिकार की परिभाषा का बात करी गई है। अनुच्छेद 13 की बात करें तो ये बताता है कि हमारे मूल अधिकार किसी दूसरे के मूल अधिकार को प्रभावित करे तो हमारे मूल अधिकार पर रोक लगाया जा सकता है। अब हमारे मूल अधिकार जो शुरू होते हैं वो है पहला समता का अधिकार या समानता का अधिकार या चौदह से अट्ठारह आर्टिकल की बात होती है। अब समता के अधिकार की बात करें तो समता का अधिकार आखिर आया क्यों, समता के अधिकार की जरूरत क्या हुई, इसको कहते हैं समानता का अधिकार। अब देखो हमने समानता के अधिकार की बात करी, लेकिन इसका थोड़ा सा हम बैकग्राउंड जानेंगे कि आखिर मूल अधिकार होता क्या है। ठीक है, तो मूल अधिकार के बारे में अगर जानें तो लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था में, लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था में मूल अधिकार वे अधिकार हैं जो किसी व्यक्ति के पूर्ण शारीरिक, मानसिक एवं नैतिक विकास के लिए अनिवार्य हैं। इन अधिकारों को राज्य के विरुद्ध न्यायपालिका न्यायपालिका का संरक्षण प्राप्त है। अब देखो, किसी व्यक्ति का शारीरिक, मानसिक और नैतिक विकास तभी हो पाएगा जब उसे तीन बुनियादी ज़रूरतें उसकी पूरी हो रही हों। और तीन बुनियादी ज़रूरतें क्या हैं? शिक्षा, स्वास्थ्य और पोषण, ये उसकी तीन बेसिक नीड है और ये उसका मौलिक अधिकार भी है। शिक्षा, स्वास्थ्य और पोषण उसका मौलिक अधिकार भी है। तो ये अगर उसका पूरा हो रहा है तो उसको हम कह देंगे कि उसके मूल अधिकार क्या है, पूरे हो रहे हैं, तो उसको हम मूल अधिकार कह देंगे। अब राज्य की बात करें तो राज्य के अंतर्गत भारत सरकार और संसद तथा राज्यों में से प्रत्येक राज्य की सरकार और विधानमंडल तथा भारत के राज्य क्षेत्र के भीतर या भारत सरकार के नियंत्रण के अधीन सभी स्थानीय और अन्य प्राधिकार प्राधिकारी आते हैं। अनुच्छेद 12, अनुच्छेद 12 में बेसिकली राज्य की परिभाषा बताई गई है। मौलिक अधिकार संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान के अधिकार पत्र बिल ऑफ राइट्स से लिया गया है। ये आपका की पॉइंट है, इसको आप याद रखिएगा। देखो अनुच्छेद 12 में जो बताया गया है कि राज्य की परिभाषा, तो राज्य की परिभाषा में हम राज्य उसे कहेंगे जहाँ पर भारत की सरकार लगी हुई है, घुसी पड़ी है, उसको हम कह देंगे राज्य। भारत की सरकार की घुसने का मतलब हो गया कि जहाँ पे गवर्नमेंट का हस्तक्षेप होगा, चाहे वो लोकसभा, राज्यसभा, विधानसभा, विधानमंडल, किसी का भी हस्तक्षेप हो, है ना, उसको हम क्या कह देंगे कि ये राज्य है। ठीक है, फिर मौलिक अधिकारों में संशोधन भी हुआ है, तो मौलिक अधिकारों का संशोधन हम पढ़ेंगे। मौलिक अधिकारों का संशोधन किया जा सकता है, कब किया जाएगा? तो भारत के उच्चतम न्यायालय ने यानी सुप्रीम कोर्ट द्वारा विभिन्न मामलों में निर्णय तथा संसद द्वारा किए गए संशोधनों का परिणाम यह है कि मूल अधिकारों का संशोधन किया जा सकता है। आया है वर्डिक्ट में प्रत्येक ऐसे संशोधन में कोर्ट यह विचार करेगा कि क्या मूल अधिकारों के संशोधन से संविधान के किसी आधारिक लक्षण या बेसिक स्ट्रक्चर के निराकरण या विनाश तो नहीं हो रहा। यदि ऐसा होता है तो संविधान उस विस्तार तक शून्य रहेगा। ठीक है, और न्यायिक पुनरावलोकन, पंथ निरपेक्ष शक्तियों का पृथक्करण आदि, है ना। तीसरा क्या कह रहा है कि उच्चतम न्यायालय द्वारा आधारिक लक्षण की कोई सूची जारी नहीं की गई, यानी बेसिक स्ट्रक्चर के बारे में सुप्रीम कोर्ट द्वारा कोई भी सूचना नहीं मिलती है, लेकिन उसके कई निर्णयों से मूलभूत ढांचे के बारे में पता चलता है, जैसे संविधान की सर्वोच्चता, संसदीय प्रणाली और क्या है, न्यायिक पुनरावलोकन यानी जुडिशल रिव्यू, पंथ निरपेक्ष शक्तियों का पृथक्करण आदि, ये बेसिक स्ट्रक्चर का पार्ट है। अब हम बात करते हैं कि संविधान के बारे में लोगों का क्या मत है। तो सोमनाथ लाहिड़ी का कहना था कि मैं समझता हूँ कि इनमें से अनेक मौलिक अधिकारों को एक सिपाही के दृष्टिकोण से बनाया गया है। आप देखेंगे कि काफ़ी कम अधिकार दिए गए हैं और प्रत्येक अधिकार के बाद एक उपबंध जोड़ा गया है। लगभग प्रत्येक अनुच्छेद के बाद एक उपबंध है जो उन अधिकारों को पूरी तरह से वापस ले लेता है। मौलिक अधिकारों को हमारी क्या अवधारणा होनी चाहिए? हम उस प्रत्येक अधिकार को संविधान में पाना चाहते हैं जो हमारी जनता चाहती है। देखो, आप लोगों ने देखा होगा कि कभी-कभी सरकार कुछ ऐसे काम कर देती है जिसको हम कहते हैं कि सरकार को नहीं करना चाहिए, लेकिन सरकार जो भी करती है ना, वो संविधान के दायरे में रह ही करती है। अब देखो, अगर आपको ये सारी चीज़ें जाननी है तो आपको संविधान पढ़ना पड़ेगा, उसके लिए लॉ करना पड़ेगा। आप जब लॉ पढ़ोगे ना तो आपको पता चलेगा कि मौलिक अधिकारों में भी हर आर्टिकल का एक एक उपबंध दिया हुआ है और अगर हर एक आर्टिकल में बोला गया है कि ये अधिकार हम आपको दे रहे हैं तो ठीक उसके अगले उपबंध में उस अधिकार को वापस लेने का भी उपबंध लिखा होगा। तो यहाँ पर हमारे संविधान में लूप होल है, उसी का जो फ़ायदा है वो सरकार उठाती है और फिर हम कहते हैं कि ऐसा नहीं होना चाहिए। तो ये चीज़ है, तो ये आपको वर्डिक्ट, ये आपको कॉन्फ्लिक्ट देखने को मिलेगा संविधान में। तो ये लूप होल है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में। तो ये आप लॉ की कोई भी किताब आपको मिले या आपको कोई साथी एलएलबी कर रहा हो तो आप उसकी किताब उठा के देखना संविधान की, तो वहाँ पर आपको ये लूप होल देखने को मिलेंगे। अब हम बात करते हैं समता का अधिकार या समानता का अधिकार चौदह से अट्ठारह। अब हम इसके बैकग्राउंड की बात करें तो इसका बैकग्राउंड ऐसे आता है, इसको आप ऐसे समझिए कि कोई दो दोस्त हैं, एक का नाम है स्वदेश और एक का नाम मान लेते हैं कुछ है ही नहीं, मतलब है नाम लेकिन वो बताना नहीं चाहता है। अब ये दोनों दोस्त गए चाय की दुकान पे चाय पीने के लिए, वो लोग बढ़िया यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं और दिल्ली में बढ़िया रह, रह रहे हैं एक दूसरे के एक, एक साथ एक फ्लैट में। अब इन लोगों का चाय पीने का मन हुआ, अब ये लोग गए चाय की दुकान पे चाय पीने के लिए। अब चाय वाले ने इनसे पूछा, भैया स्वदेश तुमको तो मैं जानता हूँ, ये भैया आपके साथ कौन है, इनका नाम क्या है? तो अब वो व्यक्ति अपना नाम नहीं बताना चाह रहा है, लेकिन जब उस व्यक्ति ने अपना नाम बताया तो उसके नाम से सूचित हुआ कि ये व्यक्ति लोअर कैटेगरी का है। तो अब उस व्यक्ति ने क्या किया, चाय वाले ने स्वदेश को तो अच्छे कप में चाय दिया, लेकिन जो दूसरा व्यक्ति था उसका रूममेट था, उसको मान के चलो वो उसको दे दिया कुल्हड़ में चाय। तो यहाँ पर क्या हुआ, भेदभाव हो गया, जाति के आधार पर भेदभाव हुआ। अब दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं कि पुराने ज़माने में क्या होता था कि टेलीविज़न में जो लोग एंकरिंग करते थे, मान लो दस सदस्य काम कर रहे हैं तो उसमें से चार सदस्यों को ये कहकर निकाल दिया जाता था कि आप महिलाएं हैं, आप पैंतालीस साल की उम्र पार कर चुकी हैं। लेकिन उसी में अगर छः पुरुष हैं और वो पैंतालीस साल की उम्र पार कर चुके हैं तो उनके साथ ऐसा स्थिति नहीं आती थी, उनको एंकरिंग करने दिया जाता था। तो ये भेदभाव यहाँ पर लैंगिक रूप से किया जाता था। तो ये चीज़ों को जब देखा गया तो हमारे यहाँ संविधान में मूल अधिकार को जोड़ा गया कि भैया ये चीज़ें नहीं होनी चाहिए, भैया सब कुछ तो बराबर ही है, समता का अधिकार होना चाहिए, समानता होनी चाहिए। तो फ्यूचर में ये सारी चीज़ें ना होने पाए, इसी के लिए हमारे संविधान निर्माताओं ने संविधान बनाने के समय पर समानता के अधिकार को चौदह से अट्ठारह के बीच में जोड़ा। अब हम बात करते हैं अनुच्छेद चौदह की। अनुच्छेद चौदह कहता है विधि के समक्ष समानता का अधिकार और कानून के समक्ष सब बराबर हैं। और ये कहाँ से लिया गया है? ब्रिटेन से लिया गया है। यानी कि विधि के समक्ष सब लोग बराबर हैं, कानून के समान सब लोग बराबर हैं, कानून के समक्ष ब्रिटेन से लिया गया है। अब देखो इसका लूप होल क्या है। अब देखो आर्टिकल 14 क्या कह रहा है। अभी देखो हमने आपसे क्या बात करी थी, हमने आपसे बात करी थी कि हर आर्टिकल का एक उपबंध है और वो उपबंध इन शक्तियों को वापस भी ले लेता है, इन अधिकारों को वापस ले लेता है। कैसे?
आर्टिकल 14 कह रहा है कि विधि के समक्ष सभी व्यक्ति समान हैं, समानता का अधिकार दे रहा है, लेकिन इसी का लूप होल क्या है? आर्टिकल 361 वो क्या कहता है? वो कहता है कि राष्ट्रपति किसी भी बात के लिए कोर्ट में आंसरेबल नहीं होगा, वो जब तक अपने पद पर है या कोई भी राज्यपाल अपने पद पर है, वो जब तक अपने कार्यकाल पर रहेगा तब तक वो कोर्ट में आंसरेबल नहीं होगा। इसी तरीके से तीन सौ इकसठ ए, पार्लियामेंट में कुछ भी अच्छी बात हो चाहे बुरी बात हो, कोई भी पार्लियामेंट का मेंबर के प्रति अगर पार्लियामेंट के खिलाफ कोई केस करता है जाकर तो पार्लियामेंट उसके खिलाफ आंसरेबल नहीं होगी। उस, उसी तरह आर्टिकल इकतीस सी, आर्टिकल इकतीस सी इसका सबसे बड़ा अपवाद है। आर्टिकल इकतीस सी में ये बोला गया है कि अगर भारत सरकार डीपीएसपी को लागू करने के लिए मौलिक अधिकारों का उल्लंघन करना चाहे तो वो कर सकती है। इसीलिए बोला जाता है कि स्टेटमेंट कि जब जब इकतीस सी आता है तो मूल अधिकार गायब हो जाते हैं। तो देखो यहाँ पर आपको लूप होल देखने को मिला। अनुच्छेद पंद्रह, जाति, लिंग, धर्म, जन्म स्थान के आधार पर सार्वजनिक स्थान पर भेदभाव नहीं किया जाएगा। तो जो हमने आपको दो कहानियाँ बताई वो क्या थी? वो जाति लिंग के आधार पर भेदभाव था। जन धर्म और जन्म स्थान के आधार पर सार्वजनिक भेद स्थान पर भेदभाव नहीं किया जाएगा, ठीक है। लेकिन इसका लूप होल क्या है? भारत सरकार जरूरत पड़ने पर कभी-कभी कुछ विशेष वर्ग समुदाय के लिए, महिलाओं के लिए, एक विशेष वर्ग के लिए कुछ ऐसे प्रावधान करती है जिससे उनको क्या मिले? लाभ मिले। इसका उदाहरण क्या है? आरक्षण, रिजर्वेशन। इसी तरीके से E W S, O B C reservation, ये इसका एग्जाम्पल है, लूप होल, अपवाद। अनुच्छेद 16 लोक नियोजन, इसमें पिछड़े वर्गों के लिए कुछ समय आरक्षण की चर्चा है। अनुच्छेद 17 अस्पृश्यता का अंत, इसमें किसी के साथ छुआछूत नहीं किया जा सकता, यानी छुआछूत का अंत। यानी पुराने ज़माने में अगर आपने दशरथ मांझी मूवी देखी होगी तो दशरथ मांझी मूवी में क्या दिखाया था? दशरथ मांझी मूवी में जब ये घोषणा किया किया जाता है कि अब अस्पृश्यता का अंत हो चुका है और अस्पृश्यता का अंत किया जा चुका है, तो जब हमारा जो एक्ट, हमारे जो एक्टर होते हैं नवाजुद्दीन सिद्दीकी, वो जब जाते हैं और गांव के प्रधान को छू लेते हैं तो गांव का प्रधान क्या करता है? उनको खूब कुटवाता है, खूब मरवाता है और खुद भी मारता है और वो कहता है कि तुम छुआछूत हो, तुम छुआछूत की कैटेगरी में आते हो, तुम तुम जो है निचली निचली जाति के हो, तुम हमें नहीं छू सकते, हम सवर्ण हैं, तुमने हमें छुआ कैसे, भले ही सरकार कुछ भी कहे लेकिन हम तो तुमको वैसे ही देखेंगे, तुम्हारा पानी अलग ही रहेगा, उनके हमारे कुएँ से तुम पानी अब भी नहीं पियोगे। तो ये दिखाया था ना उस मूवी में। तो बस यही है, अस्पृश्यता का अंत जरूरी हो गया था उस समय पे। अनुच्छेद अट्ठारह उपाधियों का अंत, किंतु शिक्षा, सुरक्षा तथा भारत रत्न, पद्म विभूषण इत्यादि रख सकते हैं। विदेशी उपाधि रखने से पहले राष्ट्रपति से अनुमति लेनी होगी। तो अनुच्छेद 18 कहता है कि किसी प्रकार की उपाधियों का अंत नहीं, उपाधियों का अंत होगा। जैसे पुराने ज़माने के लोग टाइटल अज्यूम कर लेते थे ना, राजाधिराज, महाराजाधिराज, अपने आप को सर्वश्रेष्ठ दिखाने के लिए, है ना, किसी को अंग्रेज टाइटल दे देते थे, राय बहादुर, है ना, ये इस टाइप की उपाधि। तो उपाधियों का अंत कर दिया गया। लेकिन अगर कोई शिक्षा के क्षेत्र में, सुरक्षा के क्षेत्र में भारत रत्न, पद्म विभूषण अगर किसी को मिल रहा है, साहित्य के क्षेत्र के लिए किसी को पुरस्कार मिल रहा है तो वो मिलेगा। लेकिन अगर कोई विदेशी उपाधि दे रहा है भारतीय नागरिक को, तो अगर वो लेना चाह रहा है कोई व्यक्ति, तो उसको सबसे पहले क्या लेना पड़ेगा? राष्ट्रपति से अनुमति लेनी पड़ेगी, इजाज़त लेनी पड़ेगी, तब जाके वो विदेशी नाग विदेशी से उपाधि ले पाएगा। तो अनुच्छेद अठारह उपाधियों का अंत की बात करता है। तो आज हमने देखा समानता का अधिकार चौदह से अट्ठारह, कल हम देखेंगे स्वतंत्रता का अधिकार उन्नीस से बाईस, और कल के वीडियो में हम मूल अधिकार पूरा ख़त्म कर लेंगे। कल अगर ख़त्म हो गया तो अच्छी बात है, नहीं तो परसों एक और वीडियो आएगा, उसमें हम भाग तीन ओवरऑल ख़त्म कर लेंगे, फिर परसों भाग चार, और उसके बाद फिर हम लोग संसद शुरू कर लेंगे, फिर विधानमंडल, उसके बाद फिर हमारा पॉलिटी का चैप्टर सेशन, पॉलिटी पूरी ख़त्म हो जाएगी, क्योंकि उसके बाद फिर ज़्यादा कुछ बचेगा नहीं। तो हमारा जो कोर्स सिलेबस था आर्टिकल वन टू फिफ्टी वन ए, ये हमको डीपली पढ़ाना था, तो वो हम पढ़ा रहे हैं और अच्छे से पढ़ा रहे हैं, वो आपको समझ में आना चाहिए था, क्योंकि वही मेरा मेन कंसर्न था। इसके बाद जो है वो आपका कंपैरेटिव स्टडी है, जो सेंट्रल में है बस वही स्टेट में है, बस वहाँ पे आर्टिकल का चक्कर है, आर्टिकल चेंज हो जाएगा, बाकी कॉन्सेप्ट सेम रहेगा, वो आपको याद हो जाएगा ईजिली। पर यहाँ पे चीज़ें ईजिली नहीं याद होंगी, यहाँ पे आपको कॉन्सेप्ट समझना ही पड़ेगा, तो यहाँ पर चीज़ें अलग डायमेंशन में चलती हैं। तो दोस्तों आपको कैसा लगा ये लेक्चर आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, अपना फीडबैक देते रहिएगा, और सभी साथी चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं, मुझे बहुत अच्छा लगता है कि आप लोग मेरी मेहनत को सराह रहे हैं और आप लोग वीडियो को देख रहे हैं, और मुझे भी बहुत ही ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है, इंस्पायर होता हूँ मैं आप लोगों के इस डेडिकेशन से। और मैं फिर से आप लोगों को दिल से धन्यवाद देता हूँ कि आप लोग चैनल को शेयर कर रहे हैं, सब्सक्राइब कर रहे हैं, लाइक कर रहे हैं, और दिल से जुड़ने के लिए आप लोगों का शुक्रिया। और आप सभी लोग अपना ख्याल रखिए, अपनी फैमिली का ध्यान रखिए, खुश रहिए, टेक केयर। मिलते हैं कल के वीडियो में, और कल आप लोग पहले से ही पढ़ लीजिएगा स्वतंत्रता का अधिकार उन्नीस से बाईस, और उसके आगे हम कोशिश करेंगे कि भाग तीन समाप्त हो जाए। तो मिलते हैं कल के वीडियो में। आपको जैसा ही वीडियो लगे आप बताइएगा, तब तक आप एंजॉय करिए, टेक केयर।